हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं SHAMSHER ALI और आप मुझे देख रहे हैं vivo chemistry चैनल पे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग Metallic solids यानी धात्विक ठोस के बारे में बात करेंगे। इससे पहले हमने solid state वाले चैप्टर का चार लेक्चर बनाए हैं, जिसमें पहले लेक्चर में हमने सॉलिड के बारे में बात किया था, फिर सॉलिड का क्लासिफिकेशन किया था, जिसमें सॉलिड को हमने क्रिस्टलाइन और Amorphous Solid में क्लासिफाई किया था। फिर जब crystalline solid का हमने क्लासिफिकेशन किया तो दूसरे लेक्चर में हमने Amorphous Solid बताया था। फिर उसके बाद क्रिस्टलाइन का क्लासिफिकेशन करने के बाद हमने तीसरे लेक्चर में Ionic solid बता रखा है और चौथे लेक्चर में Covalent Solid बता रखा है। और ये लेक्चर नंबर फाइव है जिसमें हम लोग Metallic solids यानी धात्विक ठोस के बारे में पढ़ेंगे। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। साथ ही अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, ताकि उन लोगों का भी इस लॉकडाउन वाले कंडीशन में टाइम से सिलेबस कंप्लीट हो सके। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले Metallic solids का हम लोग डिफिनीशन देख लेते हैं। डिफिनीशन कहता है वैसे crystalline solid जो कर्नेल, कर्नेल का मतलब क्या होता है, मेटालिक केटायन, मेटालिक केटायंस मतलब मेटल के धातु के धनायन, जो कर्नेल और sea of free electrons, sea of free electrons का मतलब यह है कि इलेक्ट्रॉन्स का समंदर, जैसे पानी का समंदर होता है जिसमें पानी के कण बहुत ज़्यादा होते हैं, उसी तरीके से हम यहाँ वर्ड इस्तेमाल किए सी ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स, मतलब इलेक्ट्रॉन का अंबार, बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन के कण। तो सी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, वैसे crystalline solids जो कॉर्नेल और सी ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स से मिलकर बना होता है, से मिलकर बना होता है तथा जिनके बीच मेटालिक बॉन्ड पाया जाता है, मेटालिक बॉन्ड मतलब धात्विक आबंध पाया जाता है, उसे क्या कहते हैं? Metallic solid कहते हैं। क्या कहते हैं? Metallic solid कहते हैं। हम फिर एक बार रिपीट करते हैं। वैसे crystalline solids जो कर्नेल यानी मेटालिक कैटायंस, धातु के धनायंस को हम लोग कर्नेल कहते हैं, और सी ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स मतलब इलेक्ट्रॉन का अंबार से मिलकर बना होता है तथा जिनके बीच मेटालिक बॉन्ड पाया जाता है, क्या कहते हैं? Metallic solid कहते हैं। अब हम एग्जाम्पल के बारे में बात करते हैं। आपको बता दें कि जितने धातु होते हैं, ऑल मेटल्स, ऑल मेटल्स मतलब जितने धातु होते हैं वो सब के सब Metallic solids होते हैं, केवल और केवल मरकरी को छोड़कर, केवल और केवल, केवल मरकरी को छोड़कर, क्योंकि मरकरी आरटीपी पर लिक्विड स्टेट में पाया जाता है। अब ऑल मेटल्स, अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप एग्जाम्पल लिख सकते हो, जैसे जिंक हो गया, sodium, potassium, calcium, magnesium, aluminium, gold, silver etcetera, बहुत सारे, आ, मेटल्स हैं। और दूसरा एग्जाम्पल है एलॉय। एलॉय का मतलब मिश्र धातु, हिंदी में क्या कहते हैं? मिश्र धातु। जितने आप मिश्र धातु देखते हैं सब के सब Metallic solids होते हैं, जिनके पार्टिकल्स के बीच, पार्टिकल्स के बीच मेटालिक बॉन्ड पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? मेटालिक बॉन्ड यानी धात्विक आबंध पाए जाते हैं। ये रहे आपके डिफिनीशन और एग्जाम्पल्स। अब हम इसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करते हैं, मतलब Metallic solid यानी धात्विक ठोस के कौन-कौन सी विशेषताएं होती हैं। तो अब हम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Metallic solid के बारे में पढ़ते हैं। तो हमारा पहला पॉइंट है कि metallic solid, metallic solids malleable and ductile होते हैं। मेलिएबल एंड डक्टाइल होते हैं। मेलिएबल का मतलब होता है आघातवर्ध्य। क्या होता है? आघातवर्ध्य। और डक्टाइल का मतलब तन्य। तो हम क्या कहेंगे कि Metallic solids आघातवर्ध्य और तन्य होते हैं। दूसरी बात, Metallic solid जो होते हैं ये इनका मेल्टिंग पॉइंट यानी गलनांक उच्च होता है यानी हाई होता है, क्योंकि इनमें स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड पाया जाता है, मेटालिक बॉन्ड पाया जाता है। तीसरी बात, तीसरी बात ये कि इनका यानी Metallic solid का डेंसिटी हाई होता है। डेंसिटी यानी घनत्व, घनत्व जो होता है ये उच्च होता है। कारण ये है कि Metallic solid के जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल, जो कॉर्नेल और सी ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये बिल्कुल क्लोज पैक होते हैं, काफ़ी डेंस होते हैं, किसी एरिया में काफ़ी बिल्कुल पास-पास मौजूद होते हैं, तो इसलिए इनकी डेंसिटी हाई होती है। चौथी पॉइंट है हमारी कि metallic solid, metallic solids electricity and heat यानी विद्युत और उष्मा के गुड कंडक्टर यानी अच्छे चालक होते हैं। क्या होते हैं? हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी कहो या इलेक्ट्रिसिटी एंड हीट के गुड कंडक्टर होते हैं। क्या होते हैं? गुड कंडक्टर मतलब अच्छे चालक यानी सुचालक होते हैं। क्योंकि, कारण भी लिख लीजिए, क्योंकि इनके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होता है। क्या होता है? मूवमेंट होता है। जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं Metallic solid के अंदर, तो वे क्या करते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह मूव करते रहते हैं। जैसे मान के चलिए कि ये एक छोटा सा मेटल का टुकड़ा है और इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स और जैसे एक केटायंस मौजूद है, तो ये जो सरफेस है इसमें इलेक्ट्रॉन कभी इधर आता है, कभी इधर आता है और फिर एक जगह से दूसरी जगह ऐसे मूव करते रहता है। जब मूव करते रहता है तो इलेक्ट्रॉन के एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के कारण इलेक्ट्रिसिटी और हीट दोनों पास आउट होते हैं। वहीं दूसरा एग्जाम्पल अगर आप समझें, मान के चलो कि आपके पास एक यहाँ रॉड है जो मेटल का है, मान के चलो ये कॉपर का रॉड है, तो ये कॉपर का केटायंस और इसके दो इलेक्ट्रॉन्स एक जगह से दूसरी जगह बिल्कुल मूव करते रहते हैं। जब मूव करते रहते हैं तो इसलिए एक जगह से दूसरी जगह तक heat and heat and electricity pass करती रहती है, इसीलिए ये क्या कहलाते हैं, विद्युत के सुचालक कहलाते हैं। अगला पॉइंट है हमारा पांच नंबर पॉइंट है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स के मूवमेंट के कारण, मूवमेंट के कारण Metallic solid, metallic solid में मेटालिक लस्चर पाया जाता है, मेटालिक लस्चर पाया जाता है। क्या पाया जाता है? मेटालिक लस्चर पाया जाता है। लस्चर का मतलब यानी मेटालिक लस्चर का मतलब होता है धात्विक चमक। अब ये कैसे समझेंगे, तो जरा समझिएगा कि ये एक फिर से एक छोटा सा मेटल का प्लेट है, इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स चारों तरफ अपनी मूवमेंट दिखाते रहते हैं। जब मूवमेंट दिखाते रहते हैं तो एक कांस्टेंट टाइम के लिए, मतलब एक लिमिटेड टाइम के लिए ये इलेक्ट्रॉन ऊपर नीचे ऊपर नीचे मूव करते रहते हैं, जिसके कारण जो मेटल की सरफेस होती है वे सब के सब मेटल के सरफेस जो, जिनमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं ये चमकना शुरू कर देते हैं। इसीलिए जितने Metallic solid होते हैं वे सब के सब उनमें मेटालिक लस्चर पाई जाती है, यानी उनमें धात्विक चमक पाई जाती है। तो रिपीट करते हैं कि ये मेलिएबल और डक्टाइल होते हैं, इनका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है, इनमें स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड पाया जाता है इसलिए मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है, इनका डेंसिटी हाई होता है मतलब घनत्व भी ज़्यादा होता है, ये heat and, heat and electricity के अच्छे कंडक्टर होते हैं और इनमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट होता है जिसके कारण ये विद्युत के सुचालक होते हैं। ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स के मूवमेंट के कारण मेटालिक लस्चर शो करते हैं, मतलब इनमें धात्विक चमक पाई जाती है। तो ये आपके कैरेक्टरिस्टिक्स रहे। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि अगली लेक्चर आपको, अ, नोटिफिकेशन के ज़रिए मिल सके।
तो मिलते हैं हम अगली वीडियो में मॉलिक्यूलर सॉलिड्स के साथ, यानी लेक्चर नंबर सिक्स में मॉलिक्यूलर सॉलिड हम डिस्कस करेंगे। चलिए आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स।